दोस्तों अगर आपको CID शोर देखना पसंद है और आप CID के इंस्पेक्टर दया और इंस्पेक्टर अभीजीत की जोड़ी को देखना पसंद करते हैं तो सब सब पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चानल एपिक्सेल्स को सब सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लिचिए सब्सक्राइब और साथ में चुब बेल आइकन है उसको भी दबा के ओल से लिट कर लिजे ताकि हमारे सारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे जब भी हम कोई नया वीडियो अफ्लोड क करेंगे तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंस्पेक्टर अभीचीट और CID के सीजन टू के बारे में यानि की CID 2 के बारे में लेकिन उससे पहले आप सबसे गुजारिश करेंगा कि दोस्तों अभी देश में हालत काफी खाराब चल र तो दोस्तों अगर आप अपने घर परी है तो घर परी रहे कुछ को सेफ रहे और अपने परिवार को भी सेफ रहे अगर कुछ जरूरी काम ना हो तो घर से बाहर मत निकले तो दोस्तों आप नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइए कि आप अप लोग अपना जो टाइम जरूर देखते होंगे और CRD का जो season 1 था वो तो बंद होगे October 2018 को अभी 2020 चल रहा है दोस्तो और CRD का season 2 जो है उसके पहले कुछ episodes की shooting जो है वो खतम हो चुकी है बहुत ही जल यह आप सब के घर पर आप सब की TV पर आएगा तो दोस्तो आज के इस video में मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक एसे episode के बारे में जिसमें इंस्पक्टर दया और अभी जित के उपर होता है जान लेवा हमला जी हाँ दोस्तो यह दोनों CRD के सबसे men heroes माने जाते हैं और कोई भी criminal को पकटने का काम अगर दिया जाता है तो यह दोनों अपने जान पर खेल कर उस criminal को पकट लेते हैं लेकिन इस बार थोड़ा अलग होगा criminal जो है वो अपने जाल में इंस्पक्टर दया रभी जित को फशा देता है और उन दोनों को बंदी बना लेता है इसके बाद दोस्तों CID की टीम जाती है और कैसे दया और अविजित को छूडाते हुए वो लोग सब मिलकर कैसे असली गुनागार को पकरते हैं यही आपको देखने को मिलेगा CID के इस एपिसोल में इंस्पक्टर दया रभी जित के उपर होने वाला है जानलेवा हमला तो दोस्तों आशा करता हूँ यह एपिसोल आपको ज़रूर पसंद आएगा जैसे आपके टीवी पर आएगा तो आप लोग मरी तरह ही एक्सेटेट होंगे मुझे लगता है लगता नहीं दोस्तों मुझे भी यह यकिन है कि आप लोग भी CID के सच्चे फ्यान होंगे तो अगर आप CID के सच्चे फ्यान है तो नीचे कॉमेंट में CID लिखकर इस वीडियो को सपोर्ट करें आज के लिए दोस्तों इतना ही धन्यवाद